जारखन की कांग्रेश जारखन बुक्ती मोचा गटपंधन सरकार खत्रे में लग रही है। अयोग्यता के मामले में घेरे मुक्यमंत्री हेमन सोरे ने शनिवार को गटपंधन के सभी विधायकों की एक बैठक बुलाई थी। इस बैठक में 11 विधायकों के नप पहुचने के बाद गटपंधन निताओं के होशुर गए है। वैसे तो गटपंधन नेता कह रहे हैं कि यह बैठक सुखार यानी सुखा के मुद्दे पर बुलाई गई थी लेकिन राजनीती गल्यारों में चर्चा है कि मामला कुछ और ही है। रिपोर्ट के मुताबिक इस पैठक में सिर्फ 37 विधायक ही पहुचे जबकि बहुमत के लिए 42 विधायक जरूरी है। मीटिंग में अलग-अलग कारणों से नहीं पहुचे 11 विधायकों से संपर्ग की कोशिश शुरू कर दी गई है। दोनों पार्टिया फ्रयास कर नहीं है कि कैसे भी ये विधायक पालानत बदल लें। दूसरी तरफ 50 लाख रुपए कैश लेकर पश्चिब बंगाल में गिरफतार किये गए कांग्रेस के तीन विधायकों को भी जमानत मिल गई। इन विधायकों ने कहा है कि रांजीतिक लाब के लिए मुख्य मंत्री ने उन्हें गिरफतार करवाया लेकिन उनका फून कांग्रेसी है और बें बीजेपी में कभी भी नहीं जाएंगे। लगातार चलते रहेगे। यह बाते कहां इस्टेब्लिश करती है कि मुख्य मंत्री की सदस्ता जा सकती है इसको लेकर कि यह सबक्वास इस सबकों चर्चने होगी। चुनाव आयोग का जो मामला है जब चुनाव आयोग का निर्ने आएगा उसके बाद भीचार होगा। बिकास को लेकर बैठा कुई है। बहमत है और रहेगा और हमन तुरन मुख्य मत्री रहेंगे। रहेंगे। आयोग का जो फैसे आया तो। आये का तब ना। अभी आया नहीं नहीं। आज भी सुखार की चर्चा हुआ। अटूरे मत्री कर्चा सॉखार पर कोई डिजन उसका डिजन आया कि तब ना। विगार एनगी विच्जन है। इसका डिजन या थारन होगा। कवंु ऐन्युध पुरा प्रिपेड है, सुकार, सुकार, सिरीफ सुकार, तारी सुकार पर, दादा राजनितिक सुकार क्या, राजनितिक सुकार नहीं, सकार पर, और विबिन विबागों पर, कैसे सरकार दुरुस्त रहे, कैसे, कोई, कोई बात नहीं, कोई बात, कोई बात नहीं, मुक मंदरी मुक मंदरी मुक मंदरी रहेंगे अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दबाना ना भूले